तो आज हम आगको exercise 9.3 का question number 24 बताएंगे तो question number 24 में कह रहा है दिखाएए कि एक गुड़ोत्तर सेड़ी के प्रथम यन पदों का योगफल तथा यन प्लस वन वे पद से टू यन वे पद तग के पदों का के योगफल का अनुखात वन अपान आर की पावर यन है तो हम मान लेते माना गुरुत्तर सेड़ी का प्रथम पद बनाबार ए सार वन पाद बराबर आर मान अगुरुत्तर सेड़ी का प्रथम पद बराबर है सार वन पाद बराबर आर इसलिए सेड़ी बराबर है अर A R square A R Q A R power N minus 1 A R power N A R power N plus 1 A R power 2N करा दिखाई गुरुता स्टेट के प्रथाम यन पदों का योगफल यन प्लस वनवे पद से 2 यनवे पद तक के योगफल कुन पद यन प्लस वनवे पद से 2 यनवा पद यन प्लस वनवा पद अर्थात यहां से है यन पद यहां A R, A R square, A R cube डाड़, A into R power N minus 1 यह एक से लेकर के यन पद है गुर्था सेड़े का यनवा पद TN बराबर होता A into R power N minus 1 तो इस प्रकार से A, A R, A R square, A R cube डाड़, A R power N minus 1 यह यन पद हो गए फिर यन प्लस वनवा पद कह रहा तो यन प्लस वनवा पद यहां से स्टार्ट हो गई है यन प्लस वनवा पद तो यन प्लस वनवा पद से और 2 यनवा पद तक के योगफल का अनुखात 1 upon R power N है तो सबसे पहले हम गुर्था सेड़ी के यन पदों का योगफल ग्याद करते हैं इसलिए गुर्था सेड़ी के गुर्था सेड़ी के यन पदों का योगफल यह सेड़ी के यन पदों का योगफल जहां आरिज लेस्दैन 1 माना गया है आरिज लेस्दैन 1 तब यह है अब इसलिए यन प्लस वनवे पद से 2 यन पदों तक का योगफल ग्याद करना है तो हम इस गुरुता से ठीके एक से ले करके टू यन तक पदों का योगफल ग्यात कर लें फिर उसमें से यन पदों का योगफल हम घटा दें तो यन प्लस वनवे पद से टू यनवे पदों तक का योगफल ग्यात हो जाएगा मतलब एक से ले करके आप 2 यन पदों तक योगफ़ल ग्याद कीजे पहले फिर यन पदों की योगफ़ल आप घटा देंगे तो यन प्लस वन में पद से ले करके 2 यन पदों तक का योगफ़ल ग्याद हो जाएगा तो इसलिए यस 2 यन घमान निकालते हैं यस और 2 यन यस 2 यन इक्वल टो होगा A into the power 1 minus R की power 2 यन या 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 यन प्लस कारहा है यन प्लस वन में पर से 2 यन पदों तक का योगफ़ल ग्याद कर लेगे डारेक्ट ही यान प्लस वन यान प्लस वन वे पद से तू यान तू यान पदों का योगफल यान प्लस वन से तू यान तक पदों का संख्या होगी कुल यान क्योंकि यहां से लेकर यहां तक तू यान पद है और यहां से लेकर यहां तक यान पद तो 2 n पदों में से यन पदा भटा देंगे तो ये इनकी संख्या होगी n तो इसके लिए प्रथम पद ये माली a into r power n अब 1 minus सारवन पात वही रहेगा r तो r की power n upon 1 minus r अज इसमें कर रहा कि प्रथम यन पदों की योगफल तथा यन प्लस वनवे पद से तू यन पदों की योगफल का अनुपाद करना है यन पदों की योगफल और यन प्लस वनवे पद से तू यन पदों की योगफल का अनुपाद इसलिए यस यन Yes and Unparty Yes and That is Equal to A into 1 minus R power n Upon 1 minus R Unparty A into R power n 1 minus R power n Upon 1 minus R Is A cancel Haja 1 minus R power इक्वल टू डू बरेशिओ आर्ज़ पावर यंद इक्वल टू 1 अपान आर्ज़ पावर यंद तो जो चीज आपको प्रूब करना था वो प्रूब हो गया कि गुरुटर्सटीए के प्रताम यन पदुगों की ओख소ल था यन प्लस वोनों में पर से टू यन पदों की योग फलकान पात वन अपन आर्फ पावार यन होगा ये ची आको रूप पन्ना था तीसरा स्ये सिद्ध हो गया इसके पास चाहच चली अगला क्वेशन क्वेशन नमबर ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव जरिके बाप टू बपच है ये consistentग मॉजरब कैसा पाल को इबताई बिल र्लाड़ से दू हां गयाँ वालकिने क। सब्सक्राइब नाइन पॉइंट थी का क्वेश्चन नमबर 25 देखे तो क्वेश्चन नमबर 25 देखे तो क्वेश्चन नमबर 25 देखे हैं यह ए बी सी डी गुरुत तर सेड़ी में हैं तो दिखाईए कि चुकि A, B, C, D गुरुत तर सेड़ी G, P में हैं इसलिए B upon A equal to C upon B equal to B upon C equal to R इसलिए पदों के बीश का अनुपार बराबर होगा तो इसलिए B upon A equal to C upon B equal to B upon C equal to R तो इसलिए B upon A equal to R या इसलिए B बराबर A R और C upon B equal to R तो C equal to B R B कमाने हाँ रखेंगे तो A R into R, A R square by C equal to D upon C equal to R, तो D equal to C into R, फिर C कमान रखेंगे, A R square into R, तो D equal to A R Q तो इस प्रकार से B equal to A R आ गया, C equal to A R square आ गया, D equal to A R Q तो इसलिए B, C, D कमान R के पद में ग्यात हो गया, अब इसके प्शाथ हमें सिद्खना प्रूब करना है A square plus B square, A square plus B square plus C square into breakant B square, B square plus C square plus D square equal to in breakant में A B plus B C plus C D, A B plus B C plus C D का whole square, प्रूब करना है तो इसके लिए हम बाया प्शाथ लेते हैं, left hand side, तो यहले शैस equal to in breakant A square plus B square plus C square B square plus C square plus D square E square, B के असाथ AR रखेंगे E R का whole square plus C square, C के असाथ AR square होगा B square, B के असाथ AR का whole square plus C square E square plus D square, E R cube का whole square, इसके असाथ अब इसको हम simplify करते हैं, आगे E square to E square plus A square into R square plus A square into R power 4 discover which A square into R square plus A square into R power 4 plus A square into R power 6 अब इसमें कामल लेंगे A square कामल लेंगे 1 plus 1 plus R square plus R power 4 A square into R square कामल लेंगे हम इन तीनों फ़दों से A square into R 1 plus R square R power 4 अब इन दोनों multiply कर लेजिए 1 power 4 R square इन देकर 1 plus R square plus R power 4 इन देकर 1 plus R square plus R power 4 इसके पास चाथ हम इसके पास चाथ हम right hand side लेते हैं RHS RHS equal to दिया है A B plus B C A B plus B C plus C D का whole square अब इसी हम value रखेंगे A B C value तो A के place A रहेगा ही B के असाथ A R होगा plus इस B के असाथ A R C के असाथ A R square यहाँ पर A R square और D के असाथ पर A R Q का whole square simplify कर लिए A square into R plus A square into R Q और plus A square R power 5 का whole square फिर अब इसमें से हम A square into R इतना कामल लेंगे तो जब A square into R कामल लेंगे तो A square into R का whole square बाहा निखलेगा क्योंकि पूरे का square है A square into R का whole square इतना बाहा निखलेगा यहाँ 1 बचेगा plus यहाँ पर R R square बचेगा यहाँ आर्ट पावर 4 बचेगा का whole square तो इसलिए यलचस इक्वल टू R यचस जो ची आपको प्रूब करना था वो आ गए यहाँ से आप देख रहे है संबंधेग से कि यह लचस की बचेगा आ रहे है 1 पावर 4 into R square इन बेकर में 1 प्लस R square प्लस R पावर 4 का whole square और यहाँ देख रहे हैं आप relation second से right hand side की जो बचेगा पार ही है A square into R का whole square 1 प्लस R square प्लस R का whole square इसलिए यह लचस इकल टू RHS जो ची आपको प्रूब करना था वो प्रूब हो गया इसके पास्चाथ हम अगला question question number 26 आपको बताएंगे question number 26 देखिए question number 26 question number 26 देखिए रहा है आईसी दो संख्याएं ग्यार कीजे जिनको 3 तथा 81 के बीच रखने पर प्राप्त अनुकुरम एक गुरुताय सेड़ी बन जाए तो मान लेते माना दो संख्याएं A तथा B हैं माना दो दो संख्याएं A तथा A तथा B हैं तथा B हैं जिनको माना दो संख्याएं तथा B हैं जिनको इनको 3 इनको 3 तथा 80 के मध्य मध्य रखने पर प्राप्त प्राप्त अनुक्रम प्राप्त अनुक्रम गुड़ोत्त असेधी रखने पर प्राप्त अनुक्रम गुड़ोत्त असेधी में माना दो संख्या ये तथा भी हैं जिनको तीन तथा 81 के मद रखने पर प्राप अनुकर्म गुरुतार सेड़ी में हैं इसलिए 3 कामा A कामा B कामा 81 गुरुतार सेड़ी GP में हैं इसलिए T2 अपान T1 इसलिए A अपान 3 इक्वल टू B अपान A इक्वल टू A T1 अपान B होगा अठा दूसरे पाद और पहले पाद के बीच का अनुकर्म पाद दूसरे और तीसरे के बीच का अनुकर्म पाद और चोथे और तीसरे पाद के बीच का अनुकर्म पाद बराबर होगा इसलिए अब आप इन दोनों समंध लिए तो इसलिए A square equal to होगा A square equal to 3B समंध एक आ गया और यहां से B square equal to होगा B square equal to होगा 81A समंध दो यहां से B square का मान समंध एक रखने पर समंध एक से समंध एक से A की power 4 equal to होगा 9B square इसलिए A power 4 equal to 9 into B square B square का समंध नहीं होगा 81A एक पाउर 4 equal to इसके बाद आप पक्षांतर कर लिए तो पक्षांतर करने पाएगिए यहां से एक पाउर 4 minus 729 A equal to 0 एक कामन लिए A cube minus 729 equal to 0 इसलिए A बराबर 0 जो किया संभाव है और A cube minus 729 equal to 0 इसलिए A cube equal to 729 इसलिए A equal to A equal to 9 आएगा दोनों पक्षांतर का आप घन्मूर ले लिए A cube equal to 729 इसलिए A equal to 9 होगा और A equal to 0 अमान हो जाएगा इसलिए A equal to 9 और A equal to 9 संभन्ध एक में रखने पर A equal to 9 यहां रख दीजे संभन्ध एक में रखने पर A equal to 9 संभन्ध एक में रखने पर इसलिए 9 का square equal to 3B होगा 81 equal to 3B 81 upon 3 equal to B 27 B equal to 27 आगया और A equal to 9 तो इस तरह से हम A और B की बैलू ग्याद कल लिए आता 3 और 81 के मध्ध दो संभ्या यहीं होगी 9 तथा 27 जोकी गुड़तार सेड़ी में होगी आता में लेख दीजिए गाता है 3 तथा 81 के मध्ध मध्ध है 3 के मध्ध की 2 संभ्या के मध्ध है के मध्ध है दो संभ्या 9 तथा 27 है 3 तथा 81 के मध्ध दो संभ्या 9 तथा 27 है इस तरह से क्वेशन नमबर 26 समाप्थ हो गया इसके पास्चाथ हम अगला क्वेशन आपको कल बताएंगे क्वेशन पास्चाथ